हाय गाइस, नमस्कार। मैं शंकर एक स्टोरी के माध्यम से सबको आज एक बहुत सारी चीज़ें सिखाने का प्रयास करना चाहता हूँ। एक बार की बात थी, एक भिखारी रहा करता था जो अपनी जीवन शैली को अपने एक छोटे से गाँव में एक सिंपल से विलेज में जाके खाना इकट्ठा करता था। हर घर घर जाकर खाना माँगता था और जो खाना लेकर अपने एक पेड़ के नीचे उसका आश्रय का स्थान था, जहाँ पे आकर वो अपना खाना सब कुछ रखता था और जैसे ही वहाँ से हाथ धोने चला जाता था, हाथ धो के वापस आने तो उसका खाना आधा ख़त्म हो जाता है। तो देखता यार मैं खाली वहाँ से हाथ धोने तक कुएँ के पास जाकर हाथ धोकर वापस आया तो आधा खाना ख़त्म। तो ये डेली लगभग चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन, आठ दिन इसी तरह सिलसिला जारी रहता है। परेशान रह जाता है और उसके बाद ये सोचता है कि ये मेरा खाना खाता कौन है, ये मेरे को देखना है। एक बार वो अपना खाना रखता है और थोड़ा सा आगे जाकर एक पेड़ के पीछे छिप जाता है और उसी समय वहाँ से एक उसको नज़र आता है कि चूहा कहीं ना कहीं उसके खाने की तरफ जा रहा है और वो चूहा खाना खाना स्टार्ट कर देता है। उसी समय वो चूहे को पकड़ लेता है, बोलता है अरे चूहे, तू ये मेरा खाना क्यों खाता है, क्यों मेरे नसीब में तू ये मेरा जो मैं खाना लाता हूँ भीख भीख मांग के वही तू खा रहा है आधा। तो उस समय चूहा बोलता है ये मेरे नसीब में लिखा हुआ है कि मैं तेरा खाना खा पाऊँ। तो बोलता है ये मेरा ऐसा क्यों नसीब है? तो उस समय चूहा बोलता है ये मुझे ही पता नहीं है, तो किसे पता होगा फिर? हाँ, ये बुद्ध जी को पता होगा। तो उस बिक्कर को लगता है कि कहीं ना कहीं मेरे को बुद्ध जी को मिलना है। फिर शाम का समय होता है, उस दिन का अंधेरा छा जाता है। उस दिन वो सोते समय एनी टाइम सोचता रहता है कि मैं जो मांग के ला रहा हूँ वो आधा वो चूहा खा रहा है। ये ऐसी कैसी ज़िंदगी ईश्वर पिता परमेश्वर परमात्मा ने मुझे दी है जिससे मैं मेरी जीवन शैली को बेहतर नहीं चला पा रहा हूँ। दोस्त, अंधेरा छा जाता है, दिन निकल जाता है, दूसरा दिन आता है और अभी दूसरा दिन निकलने के बाद वो सुबह ही अपने उस आश्रय से उठ के फ्रेश होके निकलता है बुद्ध जी को मिलने के लिए। और निकलते समय बहुत घनदाट सा जंगल होता है, जंगल से सफ़र करता रहता है। सफ़र करते समय अंधेरा पूरा छा जाता है, बहुत अंधेरा छा जाता है। आश्रय की तलाश में होता है और आश्रय के समय जंगल के अंदर एक बहुत बेहतर और अच्छा कल्चर नेचर चारित्रहीन राजा रहता है। और वो राजा अपने सद्भाव इच्छा से बहुत दयालु था। उस समय वो बिगर जैसे उस राजा के दरबार में चला जाता है और बोलता है कि क्या आज के दिन मुझे यहाँ आश्रय मिलेगा? तो उससे सेनापति अपने राजा के पास ले जाते हैं और राजा बोलता है जी।
इस बेकार एक सिंपल इंसान को मैं ज़रूर आश्रय दूँगा, क्योंकि मैं भी एक दिन एक सिंपल इंसान की जीवन शैली जिया करता था। और उसमें राजा उसको अपने साथ रखता है, अपने आश्रय में ले जाता है और वहाँ पे खाना दोनों साथ खाते हैं। और खाना खाते समय राजा एक सवाल बोलता है कि आप जा रहे कहाँ हैं? तो बोलता है मैं बुद्ध जी को मिलने जा रहा हूँ। तो उस समय राजा बोलता है अगर आप बुद्ध जी से मिलने जा रहे हैं तो मेरा एक क्वेश्चन है, उसका आंसर आप ला पाएँगे? बोलता है बिल्कुल ला पाऊँगा। तो मेरा ये क्वेश्चन है कि मेरे पास एक लड़की है, उसको बोलना ही नहीं आता है, तो उसको बोलना कब आएगा? बोलता है ठीक है, मैं इस क्वेश्चन का आंसर लाऊँगा। वहाँ से रवाना स्टार्ट होता है, वहाँ से निकल जाता है। अभी वहाँ से निकलने के बाद एक विशाल पर्वत होता है, उस पर्वत से रास्ता क्रॉस करना पड़ता है। विशाल पर्वत को चढ़ के जाना मीन्स मौत को आह्वान देने जैसी चीज़ थी। मगर वहाँ पे एक जादूगर रहता था जो अपने छड़ियों से किसी के भी उस साइड इस छड़ियों को टच करके उस विशाल पर्वत को क्रॉस करके देता था। अब उसकी मुलाकात होती जादूगर जादूगर से। और जादूगर जी बोलता है अरे आप कहाँ से आए हो, बहुत थके हुए लग रहे हो, आप कहाँ जाना चाहते हो? तो वो बोलता है मैं बुद्ध जी से मिलने जाना चाहता हूँ। तो बोलता है अगर आपको बुद्ध जी से मिलने जाना है तो मेरा क्वेश्चन है, उसका अगर एक सवाल है, मेरा एक क्वेश्चन सवाल है, उसका अगर समाधान आप लाएँगे तो मैं आपको उस पर्वत को जादू की छड़ी से तुरंत उस पार ले जाऊंगा। बोलता है क्या है आपका सवाल? कि मैं बहुत सालों से यहाँ तपस्या मांग रहा हूँ, अभी तक मेरे को स्वर्गवास नहीं हो रहा है, मेरे को मौत नहीं आ रही है, तो कब आएंगी? इस सवाल का आपको आंसर लाना है। तो बिगर बोलता है, वो भिखारी बोलता है ठीक है जरूर। और उनका सवाल और तुरंत जादू की छड़ी से वो पर्वत क्रॉस करता है। पर्वत क्रॉस करना विशाल समुद्र होता है, उस समुद्र के पार जंगल था और जंगल जंगल में बौद्ध जी रहते थे। अब विशाल समुद्र को क्रॉस करना, उसमें एक बहुत बड़ा कछुआ रहा करता था और वो वहाँ आ जाता है, बोलता है जी आपको जाना कहाँ है? वो बोलता है विशाल समुद्र को मेरे को क्रॉस करना है। हाँ आप इसको कर पाएंगे, बट आप कहाँ जा रहे हैं? तो बोलता है मैं बुद्ध जी से मिलने जा रहा हूँ। अगर आप बुद्ध जी से मिलने जा रहे हैं तो मेरा एक सवाल है आपसे, क्या उसका आप समाधान ला पाएंगे तो मैं आपको तुरंत क्रॉस कर दूंगा ये समुद्र। बोलता है ठीक है। तो बोलता है मेरा ये सवाल है कि मैं ड्रैगन बनना चाहता हूँ, मैं कब बनूंगा? बोलता है अच्छी बात है। तो बोलता है ठीक है आप मेरे, और तुरंत उसके शरीर पे बैठ के विशाल समुद्र को पूरी तरह से क्या करता है दोस्तों, क्रॉस करता है। और क्रॉस करने के बाद दोस्तों जंगल चला जाता है। और जब वो बिगर एक जंगल चला जाता है तो चला जाने के बाद भिखारी अपने जंगल में पूरी तरह से अपने गुरुजी, अपने दैवत और अपनी बहुत सारी जहाँ से ज्ञान की प्राप्ति उसको मिलने वाली थी, सवालों का आंसर मिलने, गौतम बुद्ध जी की भीड़ थी वहाँ पे, बहुत सारे लोग मिलने आए थे, उस लाइन में खड़ा था, बहुत सारी भीड़ थी, बहुत सारे पर्सन के सवाल पे सवाल थे और उस भीड़ का हिस्सा बना था। जैसे भीड़ पूरी हो चुकी, पूरी होने के बाद वहाँ पे जाने के बाद उनको पता चला कि कहीं ना कहीं आज मेरा और उनका नंबर लग गया और उस बिकर का नंबर, उस भिखारी का नंबर लगना तो गौतम बुद्ध जी ने सवाल किया, जी आप बहुत थके हुए, बैठिए आराम से पानी पी लीजिए। उन्होंने पानी पिया और गौतम बुद्ध जी ने एक सवाल कहा कि देखिए मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है, मैं बस आपके तीन सवालों का आंसर दे पाऊँगा, आप तुरंत फास्ट मेरे को तीन सवाल पूछिए। दोस्त यहाँ पर बात आई थी, इस बिकर एक के पर्सन के पास चार सवाल थे कि मेरा चूहा खाना क्यों खाता है, उस लड़के को बोलना कब आएगा, एक जादूगर है वो उसका स्वर्गवास कब होगा, एक कछुआ है उसको डॉर्गन कब बनेगा। चार क्वेश्चन, चार सवालों का आंसर लाना था और यहाँ पर बुद्ध जी ने कहा था कि मैं तीन ही सवाल का आंसर दूंगा। तो दोस्त सवाल वो बोलता है मैं कौन से पूछे, तो सवाल फर्स्ट पूछ देता है कि मैं एक राजा से मिल के आ रहा हूँ, उसको एक लड़की है तो उसको वाणी नहीं, उसको यानी बात करना नहीं आता तो बात कब कर, गूंगी है तो बात कब कर पाएंगी। तो गौतम बुद्ध जी बोलते हैं जिस समय उसको एक साथीगर मिलेगा, हम सफ़र मिलेगा, शादी हो जाएंगी, जैसे हम सफ़र का हाथ उसके हाथों में आ जाएगा तो उसको बोलना स्टार्ट हो जाएगा, उसकी वाणी उसको आ जाएंगी। दूसरी चीज़ वो बोलता है कि मैं आ रहा था, एक जादूगर है इस पर्वत के साइड में, उसको स्वर्गवास कब हो जाएगा। तो उसमें गौतम बुद्ध जी बोलते हैं वो लालची हैं, जब वो जादू की छड़ी को छोड़ देगा तो वो स्वर्गवास में चला जाएगा। और तीसरा सवाल ये है मेरा कि मैं इस समुद्र को क्रॉस करता एक कछुआ है और डॉर्गन बनना चाहता है तो डॉर्गन कब बनेगा। तो उसे डॉर्गन कब बनेगा तो ऐसा बताने के बाद उस समय वो बोलते हैं कि जो उसकी डाच है ना, आ, डाचा है उसका, जब वो डाचा निकाल के फेंक देगा वो ऑटोमेटिकली डॉर्गन बन जाएगा। दोस्तों तीनों क्वेश्चन का सवाल निकलता है, वहां से स्टार्ट होता है, समुद्र के किनारे पे आकर खड़ा होता है तो तुरंत कछुआ आता है, बोलता है क्या मेरे क्वेश्चन का आंसर लाया आपने? बोलता है हाँ। तुरंत अपने स्पीड पे लेकर उसका रास्ता क्रॉस कर देता है, बोलता है क्या करना पड़ेगा? तो बोलता है जो आपका डाचा है वो डाचा निकालना पड़ेगा, आप डॉर्गन बन जाएंगे। तो तुरंत वो कछुआ अपना डाचा निकाल के फेंक देता है। उस डाचे के अंदर, समुद्र के अंदर के बहुत सारे हीरे मोती थे दोस्त। जैसे उसको देखता है और देखने के बाद वो तुरंत डॉर्गन बन जाता है और बोलता है अब इसकी मेरे को ज़रूरत नहीं है। और दोस्त वहाँ से वो हीरे मोती और जो डाचा था वो अपना बिगर पर्सन लेता है। फिर से दोस्त कहीं ना इमारत जो पर्वत था उस पर्वत के पास आता है, फिर से वो जादूगर आता है, बोलता है क्या मेरे सवाल का आपने आंसर लाया? बोलता है हाँ। तो जादू की कंडी से तुरंत रास्ता क्रॉस करता है, बोलता है क्या है? तो आपकी लालची ये जादू छड़ी आपको छोड़नी पड़ेगी, आपको स्वर्गवास हो जाएगा। तुरंत वो जादू छोड़ी दे छोड़ देता है और वो स्वर्गवास हो जाता है। तीसरी चीज़ यहाँ पे आती है दोस्त, तीसरी चीज़ ये है, जैसे वो राजा को मिलने आता है, राजा घर आता है, राजा बोलता है क्या आपने मेरे क्वेश्चन का समाधान लाया? तो बोलता है हाँ मैंने आपके क्वेश्चन का समाधान लाया, मैंने आपके सवाल का जवाब लाया है। तो बोलता है क्या है मेरे सवाल का जवाब? दोस्त समय वो बोलता है कि देखिए आपके लड़के को वाणी जरूर आ जाएंगे, वो बात जरूर कर पाएंगे, जिस दिन की शादी तय कर देंगे हम सब पर के हाथों में हाथ देंगे। तो बोलते हैं सोचना किस बात का है, हम ही हमारे लड़की का हाथ आपके हाथ में देंगे। तुरंत हाथ देते दोस्त, तुरंत उस लड़की को भी वाणी आ जाती है। दोस्त इस स्टोरी से हमें सीख ये मिलती कि परेशानी थी एक बिगर की, एक भिखारी की, अपनी परेशानी को सुझावा लाने के लिए दोस्तों बुद्ध जी को मिलने गया था। पर दोस्त कई सारों दूसरों की परेशानी का समाधान दिया और दूसरों की परेशानी का समाधान देने की वजह से जो चीजें वास्तविकता में उसको नहीं मिलने वाली थी वो चीजें मिली। दोस्त आप अपने परेशानी में जुटे ना रहे, आपसे भी कई गुना ज्यादा परेशानी लोगों को है। आज जिनके पास बहुत सारी शोहरत है, सब कुछ चीजें, मगर उनके परिवार में भी कहीं ना कहीं परेशानी, तो आप अपने परेशानी में गिरे मत रहिए, अपने परेशानी से बाहर आइए और सुखदायक समृद्धि के रास्तों को तय कीजिए, अपने सपनों की कुछ उड़ान दीजिए, एक शानदार जिंदगी जीने के बारे में सोचिए। दोस्त कहा जाता है कि दोस्त यकीनन जीत के खातिर जुनून चाहिए, जिसमें उबाल ऐसा खून चाहिए। दोस्त, ये आसमान भी धरती पे आएगा, बस इरादों में जीत की गूंज होनी चाहिए। अब अपने परेशानी में जुटे ना रहे, शानदार ज़िंदगी जीवन शैली का स्टार्ट करें। दोस्त, यही मैं जीवन आज की स्टोरी से सीखना चाहता था। यही आज स्टोरी से बहुत सारे दोस्त की रिप्लाई आ रही थी कि सर परेशानी की वजह से मैं अच्छा बिजनेस नहीं कर पा रहा हूँ, सर परेशानी की वजह से मैं घर नहीं छोड़ पा रहा हूँ, सर परेशानी की वजह से मैं कहीं भी एक शानदार इन्वेस्टमेंट नहीं कर पा रहा हूँ, ना ही छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट नहीं। तो ये परेशानी के ऊपर मेरी स्टोरी थी। मैं आशा उम्मीद करूंगा आप समझ पाएंगे। Have a nice day, thank you all of you, धन्यवाद।